हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम व्हाट इफ के एपिसोड से जुड़े कुछ सवालों एंड डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। जैसे कि क्या अपना Party Thor एमसीयू वाले थॉर से ज्यादा पावरफुल है, विजन को सोल स्टोन कहां से मिला होगा एज उसको पाने के लिए किसी की कुर्बानी देनी होती है, एंड एपिसोड 7 की एंडिंग को थोड़े अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम अल्टीमेट अल्ट्रॉन या फिर कहें इन्फाइनाइट अल्ट्रॉन के पास 6 इन्फिनिटी स्टोन्स देखते हैं। और जैसा कि लोकी सीरीज में स्टैब्लिश किया गया था कि इन्फिनिटी स्टोन्स एमसीयू के रेस्पेक्टिव यूनिवर्स में ही काम करते हैं, ना कि उसके बाहर, जिसके वजह से टीवीए के अंदर इन्फिनिटी स्टोन्स एक पेपर वेट के जैसे ड्रॉअर में पड़े हुए थे। और भी कई सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप अपने फेवरेट सीन जो कि व्हाट इफ के एपिसोड 7 से बिलोंग करता है उसको कमेंट करें, क्योंकि बॉस ये पहला ऐसा एपिसोड होगा जिसके अंदर सबके अपने अपने फेवरेट सीन होंगे। जैसे कि मेरा तो सबसे टॉप वाला ये था जिसमें फ्रीगा के आते ही थॉर बिल्कुल वैसे ही रिएक्ट करता है जैसे कि हम बचपन में किया करते थे, जिससे ये एस्टेब्लिश हो जाता है कि आप भले ही गॉड ऑफ थंडर हो या फिर स्ट्रॉन्गेस्ट अवेंजर, लेकिन माँ का खौफ यूनिवर्सल खौफ है जो कि हर बेटे को रहता है। इसके अलावा Captain Marvel का यहाँ पे पोज मारना जब थॉर अपने लाइटनिंग के पावर को और भी बढ़ा देता है, जो कि एक टॉन्ट के जैसा लगता है, मानो Captain Marvel कह रही हो कि क्या तुम इतना ही कर सकते हो। प्लस ये एक छोटा सा कॉल बैक भी हो सकता है एवेंजर्स मूवी के इस सीन का, जहां पे थॉर अपने लाइटनिंग से आयरन मैन के ऊपर अटैक करता है, लेकिन यहाँ पर वो आयरन मैन के पावर को 400 गुना ज्यादा बढ़ा देता है। एंड ये वाला सीन जहां पे सर्टर इतना पीकर टूल हो चुका था कि वो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी पे लाइन मारते मारते उसका एक हाथ तोड़ देता है और फिर बाद में उसको जोड़ देता है, वो तो बवाल ही था। वेल, ज्यादा ऑफ टॉपिक ना जाते हुए मुद्दे पर आते हैं, वरना लोग लाइक के जगह डिसलाइक मार के चल देंगे। सो गाइज, सबसे पहले ये जानते हैं कि अल्टीमेट अल्ट्रॉन को सोल स्टोन कैसे मिला, क्योंकि उसके लिए किसी अपने की बलि देनी पड़ती है। तो प्रोसेस वाइज सोचे तो अल्टीमेट अल्ट्रॉन के पास विजन की बॉडी है, तो मे बी जिस यूनिवर्स से ये बिलोंग करता है उसमें भी वांडा उसकी लव इंटरेस्ट रही होगी एंड उसी की बलि देकर वो सोल स्टोन को पाया होगा। इसके अलावा सिर्फ दो ही एपिसोड बचे हैं, तो इससे तो ऐसा ही लगता है कि नेक्स्ट एपिसोड में हमें अल्टीमेट अल्ट्रॉन या इनफाइनाइट अल्ट्रॉन की ओरिजिन बताई जाएगी, जिसमें हमें पोस्ट एपोकलिप्टिक ब्लैक विडो के बारे में भी बताया जाएगा, जो कि अपने यूनिवर्स की सोल सर्वाइवल है कोर एवेंजर्स की टीम में से। इसके अलावा एक और कैरेक्टर के बारे में हमें उस एपिसोड में बताया जाएगा, जो कि होगी वारलॉर्ड गमोरा, जो कि थैनोस के आर्मर और उसके स्वॉर्ड के साथ हमें ट्रेलर में देख चुकी है। सो मुझे ऐसा लगता है कि मे बी इस अल्टीमेट अल्ट्रॉन ने उस यूनिवर्स के थैनोस को मारा हो, जिसके वजह से गमोरा इस अल्टीमेट अल्ट्रॉन को खत्म करने में लगेगी। एंड क्योंकि गमोरा जिंदा है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि इस यूनिवर्स में थैनोस ने गमोरा के जगह नेब्यूला को सेक्रीफाइस किया हो। एंड जैसे ही उसको सोल स्टोन मिला वो बाकी स्टोन लेने के लिए चल दिया, जहां पर उसका सामना अल्टीमेट अल्ट्रॉन से हुआ, जिसके पास माइंड स्टोन, टाइम स्टोन और स्पेस स्टोन था, जो कि उसको अर्थ में ही मिल गया था, जिसके मदद से उसने थैनोस को मारकर उससे सोल स्टोन और बाकी स्टोन भी ले लिया और उसके बाद से बाकी यूनिवर्स को कॉन्कर करने के लिए चल दिया। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वॉरलॉर्ड गमोरा इस यूनिवर्स में थैनोस के बताए रास्ते पर चली एंड उसने थैनोस की ही बलि चढ़ाकर सोल स्टोन लिया एंड उसको हराकर ही अल्ट्रॉन ने सोल स्टोन लिया और फिर वहां से चलता बना। मैं यहाँ पर हर एक पॉसिबिलिटी को कंसीडर करके चल रहा हूँ, इसीलिए मेरी Theories आप लोगों को कुछ ज्यादा ही वाइल्ड लग रही होगी, लेकिन व्हाट इफ देखने के बाद से तो आपको मेरी थ्योरी भी थोड़ी मोड़ी लेजिट लग ही रही होगी। वैसे एमसीयू के अंदर भले ही गमोरा को थैनोस के तौर तरीके पसंद नहीं थे, बट फिर भी वो उसको डैड मानती थी, इसीलिए जब उसने थैनोस के बने हुए इल्यूजन को मारा था तो वो रोने लगी थी। गमोरा को वारलॉर्ड का टाइटल ऐसे ही मिलने से रहा, तो हो सकता है कि जिस यूनिवर्स में अल्ट्रॉन ने अपने अल्टीमेट फॉर्म को अचीव किया हो उसी यूनिवर्स में गमोरा थैनोस के बताए हुए रास्ते पर चलती है और उसी के जैसे एक वारलॉर्ड बनती है और उसी यूनिवर्स के अंदर अल्टीमेट अल्ट्रॉन थैनोस को मारता है, जिसके बाद से वारलॉर्ड गमोरा उससे बदला लेने के लिए लड़ती है। इससे कुछ सीन के अंदर ही वारलॉर्ड गमोरा के कैरेक्टर के अंदर डेप्थ आ जाएगा। एंड अब कोई ये ना कहे कि वारलॉर्ड गमोरा तो अपने यूनिवर्स में थैनोस की जैसी एक विलन है, तो उसको क्यों वॉचर अपने मल्टीवर्स एवेंजर या गार्डियंस ऑफ द मल्टीवर्स में जोड़ेगा। तो मेरे भाई किलमॉन्गर का ब्लैक पैंथर जो कि एक विलन है वो भी इस टीम का हिस्सा होगा, जैसा कि आप इस पोस्टर को देख के समझ ही सकते हैं। और उसका भांडा फूटेगा ये तो हमें मालूम ही है, एज एंडिंग में शूरी ने पेपर को सच्चाई दिखा दी थी। प्लस ट्रेलर में हम पेपर, शूरी एंड डोरा मिलाजे को किसी के ऊपर अटैक करते हुए देखते हैं। इस सीन में आप किलमॉन्गर को ब्लैक पैंथर वाले सूट में देखते हैं, जहां पीछे में वकांडा है और वहां पे हेलीकॉप्टर मौजूद है, मतलब कि वकांडा में यूएस आर्मी भी आई हुई है उसके पीछे, क्योंकि उसने ना सिर्फ टोनी स्टार्क को मारा है बल्कि रोडी को भी मारा था। एंड यही वो मौका होगा जब वॉचर उसके लिए एक पोर्टल खोलेगा ताकि वो यहाँ से निकल सके। एज ट्रेलर के इस सीन में आप देख सकते हैं कि पीछे में एक ब्लू इफेक्ट है जो कि देखने में काफी हद तक मैच खाता है हुंडई के व्हाट इफ के प्रोमो में वॉचर द्वारा खोले गए पोर्टल से, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इतना ही नहीं, हम लोगों ने डार्क डॉक्टर स्ट्रेंज को कैप्टन कार्टर, थॉर एंड बाकी लोगों के साथ भी देखा हुआ है। एंड डार्क डॉक्टर स्ट्रेंज ने तो पूरा यूनिवर्स को ही बर्बाद कर दिया था, तो उससे बड़ा विलन कोई हो सकता है क्या? और जब ये लोग गार्डियंस ऑफ द मल्टीवर्स में हो सकते हैं तो वारलॉर्ड गमोरा क्यों नहीं? वेल, अब जब आप जान चुके हैं कि एपिसोड 8 में क्या होने वाला है तो एपिसोड 9 में क्या होगा उसको बाद के लिए छोड़ देते हैं, वरना पूरा व्हाट इफ का एंडिंग स्पॉइल हो सकता है। अब एपिसोड 7 देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि भाई वॉचर किसके वजह से इंटरफेयर करेगा, बट चलिए जानते हैं कि वो क्यों करेगा। एज जब वो निर्दय होकर एक यूनिवर्स को तबाह होते हुए देख सकता है तो इस यूनिवर्स को भी तो वो तबाह होते हुए देख सकता है, लेकिन वो ऐसा नहीं करेगा। वो एक टीम बनाएगा जिसका नाम होगा गार्डियंस ऑफ द मल्टीवर्स, जो कि आप लोग प्रोमो में देख के समझ ही गए होंगे। और वो ऐसा इसलिए करेगा क्योंकि अल्टीमेट अल्ट्रॉन सिर्फ अपने यूनिवर्स में नहीं बल्कि दूसरे यूनिवर्स को भी टारगेट कर रहा है। इसको सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूं तो अगर आप अपने घर को गंदा करोगे तो सोसाइटी प्रेसिडेंट आपको कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन अगर आप अपने पड़ोसी के घर को भी गंदा करने लगोगे तो वो जरूर टोकेगा। अब यहाँ पर तो वॉचर इतना कैपेबल है कि वो अल्ट्रॉन से डील कर सकता है, लेकिन शायद तक अल्टीमेट अल्ट्रॉन इन्फिनिटी स्टोन्स के होने से इतना पावरफुल हो गया है कि वो वॉचर तक को टक्कर दे दे। एज ट्रेलर में हम एक सीन के अंदर उसको वॉचर के जैसे ही सराउंडिंग में मिक्स्ड देखते हैं, जो कि हो सकता है कि एक ट्रांजिशन सीन भी हो। कॉमिक्स में जब थैनोस ने इन्फिनिटी स्टोन्स को पहनकर पूरा कांड कर दिया था तो उसके बाद भी वो भी इसी तरह का ओमनी प्रेजेंट टाइप सराउंडिंग में मिक्स हो गया था। एनीवे वॉचर भी कोई इमॉर्टल नहीं है जिसको मारा नहीं जा सकता, इसीलिए शायद तक वो प्रिकॉशन के तौर पे अल्टीमेट अल्ट्रॉन से डील करने के लिए एक टीम बनाता है जिसका नाम तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा, जो कि है guardians of the multiverse. Ultimate Ultron की बात करें तो जो चीज इसको ओवरपावर बनाती है वो है ये सारे इन्फिनिटी स्टोन्स, जबकि गार्डियंस ऑफ द मल्टीवर्स के पास सिर्फ एक इन्फिनिटी स्टोन है जो कि डार्क डॉक्टर स्ट्रेंज के पास है। लेकिन यहाँ पर कुछ लोगों को डाउट है कि लोकी सीरीज के अंदर हमें ये बताया गया था कि इन्फिनिटी स्टोन उनके ही यूनिवर्स में काम करते हैं और उनके बाहर वो यूजलेस हो जाते हैं, इसलिए टीवी के अंदर एज अ पेपर वेट उनको यूज किया जाता है। तो अल्टीमेट अल्ट्रॉन उनको यूज करके एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में कैसे जा रहा है? तो इसका सिंपल सा आंसर ये है कि टीवीए जहां पर है वो मार्वल मल्टीवर्स के बाहर में एग्जिस्ट करता है या फिर ऐसे पॉकेट यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है जहां पे इन्फिनिटी स्टोन्स काम नहीं करते हैं। जो एक्सप्लेनेशन हम लोगों ने दिया था कि मार्वल यूनिवर्स के अंदर इन्फिनिटी स्टोन सिर्फ रेस्पेक्टिव यूनिवर्स में ही काम करते हैं, उसका संदर्भ ये था कि 2003 और 2004 में मार्वल डीसी के एक क्रॉसओवर इवेंट के अंदर हम लोगों ने देखा था कि डार्क साइड को infinity gauntlet with infinity stones मिल जाता है और उसको वो यूज करने की कोशिश करता है। तो वहां पर देसात बताता है कि ये सिर्फ उनके रेस्पेक्टिव यूनिवर्स में ही काम करेंगे, मतलब कि इन्फिनिटी स्टोन्स मार्वल यूनिवर्स में काम करेगा ना कि डीसी यूनिवर्स के अंदर। तो अगर हम मार्वल यूनिवर्स को कंसीडर करते हैं तो उसके अंदर ही मार्वल मल्टीवर्स आता है, तो मार्वल मल्टीवर्स के अंदर इन्फिनिटी स्टोन्स यूजफुल है। इनफैक्ट 2013 में आए न्यू एवेंजर्स के इशू 3 के अंदर एक मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रीड रिचर्ड्स इन्फिनिटी स्टोन्स को यूज करने का प्लान बनाता है। तो वहां पर मौजूद ब्लैक स्वान जो कि इंटर डायमेंशनल प्रिंसेस रहती है, वो कहती है कि इन्फिनिटी स्टोन्स नेटिव यूनिवर्स में ही काम करेंगे, जो कि इनकी लिमिटेशंस हैं। बट ऐसा भी नहीं है कि ये कंप्लीटली यूजलेस हैं। ये स्टोन्स तुम्हें थोड़ा सा समय जरूर प्रोवाइड करेंगे जिसके मदद से तुम आने वाले काल से निपटने के लिए दूसरा प्लान सोच सकोगे। सो मे बी एमसीयू के अंदर भी इन्फिनिटी स्टोन्स दूसरे यूनिवर्स में काम करते हो बट उस लेवल पर नहीं, एंड इसी का फायदा उठाकर दूसरे यूनिवर्स में उसको हराया जाएगा हमारे गार्डियंस ऑफ द मल्टीवर्स द्वारा। या फिर ये इन्फिनिटी स्टोन सिर्फ दिखावे के हैं as a trophy, but I don't think so कि ऐसा होगा, एज इन स्टोन्स का थोड़ा तो काम करना जरूरी है, तभी तो वो एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में जा पा रहा है। वेल, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि क्या Party thor अपने एमसीयू वाले थॉर जितना पावरफुल है या नहीं, जिस पर तो मैं यही कहना चाहूंगा कि अपना थॉर स्टॉर्म ब्रेकर को यूज करता था जो कि उसके पावर को कंट्रोल नहीं बल्कि एम्पलीफाई करता था, जबकि Party thor के पास म्योनिर था। तो यहाँ पर तो अपना एमसीयू वाला थॉर विद स्टॉर्म ब्रेकर ज्यादा पावरफुल है और Party thor उसके सामने कुछ भी नहीं। लेकिन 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 अगर आप लोगों ने यहाँ पर एक चीज के ऊपर गौर फरमाया होगा तो आपने देखा होगा कि हमारा Party thor का आंख ग्लो कर रहा होता है, जो कि एमसीयू के अंदर तभी हुआ था जब थॉर को यह पता चला था कि उसके पावर का सोर्स वो खुद है, ना कि म्योनिर। एंड उसके बाद से तो ये थॉर का बेसिक लुक हो गया था, मतलब कि उसकी आंखों में वो थंडरिंग वाला इफेक्ट जो कि हम लोगों ने एंड गेम मूवी के अंदर भी देखा हुआ है। सो मेरे ख्याल से Party thor विथ म्योनिर हमारे एमसीयू के थॉर रैग्नारोक से पहले वाले थॉर विथ म्योनिर को हरा सकता है, क्योंकि आंखों का ग्लो करना शोज की थॉर अपने पावर सोर्स के बारे में जानता है, जो कि आप इस सीन में देख सकते हैं। एंड भले ही Captain Marvel ने कहा है कि वो होल्ड बैक कर रही थी और वो बाइनरी फॉर्म में इसलिए नहीं गई क्योंकि वो उसमें अगर गई तो कई सारे देश तबाह हो सकते थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि थॉर भी होल्ड बैक कर रहा था, क्योंकि अगर वो सीरियस होता तो वो अपने नॉर्मल लुक में अटैक नहीं कर रहा होता, बल्कि उसकी आंखें भी ग्लो कर रही होती। बताने को तो और भी कई सारे डिटेल्स हैं, बट ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है एंड जितने भी मेरे व्हाट इफ के एक्सप्लेनेशन वीडियोस के अलावा दूसरे वीडियोस होते हैं उस पर उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आता है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं व्हाट इफ के एपिसोड 7 के एपिसोड डिटेल्स के ऊपर काम करूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताएं, ताकि उसके ऊपर काम करने का मोटिवेशन मुझे मिले। बाय द वे, किस किस का दिल उस वक्त टूटा था जब हॉवर्ड द डक ने हमारी डार्सी को मिसेस डक कहा था, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताना। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पुराने हैं तो प्लीज चेक किया आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखिए एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.